नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jai Academy में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे महान व्यक्तित्व स्वामी विवेकानंद जी के बारे में। उनके विराट व्यक्तित्व पर कुछ प्रकाश डालने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, उस विराट व्यक्तित्व के बारे में हम कहाँ से शुरू करें, ये कहना बहुत कठिन है, लेकिन फिर भी हम प्रयास करने की कोशिश करेंगे। भारतीय सनातन धर्म की पहचान और स्वीकारता संपूर्ण विश्व में कराने वाले विराट व्यक्तित्व स्वामी विवेकानंद जी का जन्म 12 जनवरी अठारह ईस्वी में कलकत्ता में हुआ था। उनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ था। स्वामी जी मानव सेवा का को जो है सबसे बड़ा धर्म बताया उन्होंने तथा मूर्ति पूजा व बहुदेववाद का समर्थन किया। इसी कारण 19वीं शताब्दी में उन्हें नव हिंदू जागरण का संस्थापक कहा गया। उनके विशेष विशेषताओं के कारण नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्हें आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा। इंडियन अनरेस्ट के लेखक चिरोल ने कहा, वो प्रथम हिंदू थे जिनके व्यक्तित्व से भारत की प्राचीन सभ्यता और राष्ट्र होने के उसके नवजात हक के लिए विदेश में निर्णायक स्वीकृति प्राप्त। दोस्तों, उस विराट व्यक्तित्व के बारे में कुछ प्रकाश और डालने की कोशिश कर रहे हैं। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक स्वामी विवेकानंद, जिन्हें हिंदू नववाद का प्रतिनिधि कहा जाता है, ने अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस की स्मृति में एक मई अठारह सौ सत्तानवे को कलकत्ता के पास बारानगर में की थी। बाद में बेलूर इस मिशन का मुख्यालय बन गया और इस मिशन के सिद्धांतों के आधार में वेदांत दर्शन रहा। विवेकानंद के गुरु रामकृष्ण परमहंस 1836 से छियासी जो उनका आयु का समय था, का मूल नाम गदाधर चट्टोपाध्याय था। वो कलकत्ता में गंगा नदी के पूर्वी तट पर दक्षिणेश्वर में काली देवी के मंदिर के पुजारी थे और दक्षिणेश्वर के संत के नाम से विख्यात थे। इन पर भैरवी और तोतापुरी जैसे संतों का प्रभाव था। इन्होंने इस्लाम व ईसाई धर्म के द्वारा भी ईश्वर का साक्षात्कार किया और कहा कि संसार के सभी धर्म सच्चे रूप में ईश्वर तक पहुँचने के विभिन्न मार्ग हैं। उन्होंने धर्म की एकता और मानव सेवा पर सर्वाधिक बल दिया।
विवेकानंद जी भारतीय दर्शन के साथ साथ पाश्चात्य दर्शन का भी अध्ययन किया था। 1880 में रामकृष्ण परमहंस से इनकी प्रथम भेंट हुई और शीघ्र ही वो उनके शिष्य हो गए। अठारह सौ इक्यानवे में इन्होंने संपूर्ण भारत की यात्रा की और यहाँ की गरीबी व भुखमरी का प्रत्यक्ष अनुभव किया। भ्रमण के दौरान जब वे राजस्थान में अपने गुरु के संदेशों का प्रचार करने गए तो राजस्थान में खेतड़ी सियासत के महाराजा कुंवर अजीत राज सिंह के सुझाव पर उन्होंने अपना नाम बदलकर विवेकानंद रखा और महाराजा के खर्च पर अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित प्रथम विश्व धर्म सम्मेलन में हिंदू धर्म के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया। 19 सितंबर अठारह सौ तिरानवे को इन्होंने अपना ओजपूर्ण भाषण देकर पूरे विश्व के लोगों को आश्चर्यचकित कर दिया और प्रसिद्ध हो गए। विवेकानंद जी के भाषण के विषय में द न्यूयॉर्क हेराल्ड ने लिखा कि विवेकानंद का भाषण सुनने के पश्चात ऐसा लगता है कि भारत जैसे देश में जहाँ स्वामी जैसे ज्ञानी रहते हैं, सुधारने के लिए पश्चिम से प्रचारक भेजने की बात कितनी मूर्खतापूर्ण। इन्हें तूफानी भ्रमण कहने, करने वाला साधु भी कहा गया। इन्होंने भविष्यवाणी की थी कि आने वाले समय में समस्त विश्व पर सर्वहारा वर्ग और दलितों का शासन होगा, जिसका आज हम अनुभव कर सकते हैं। इसकी शुरुआत रूस तथा चीन से होगी, जो साक्षात उदाहरण है। विवेकानंद जी तीन वर्ष तक शिकागो में रहे और इस दौरान फरवरी अठारह सौ छियानवे ईस्वी में न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी और कैलिफोर्निया में शांति आश्रम की स्थापना की। विवेकानंद ने पूरे अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, स्विट्जरलैंड तथा जर्मनी की यात्रा की और चार वर्ष विदेशों में भ्रमण के पश्चात वापस भारत लौटे। अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में स्वदेश वापस आने पर उन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। अठारह सौ निन्यानवे में कलकत्ता के पास वेल्लूर में रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय स्थापित किया। दूसरा मुख्यालय अल्मोड़ा के पास मायावती स्थान पर बनवाया। अठारह सौ निन्यानवे में पुनः अमेरिका गए तथा उन्नीस सौ ईस्वी में उन्होंने पेरिस में आयोजित द्वितीय धर्म सम्मेलन में भाग लिया और 4 जुलाई 1902 को विवेकानंद जी का देहावसान हो गया।
तो दोस्तों, इस विराट व्यक्तित्व पर कुछ प्रकाश डालने का कोशिश किया गया। उनका एक बहुत ही प्रचलित युवाओं के लिए उद्घोष रहा है, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य और निबोधत, अर्थात उठो, जागो और अपने लक्ष्य प्राप्ति तक मत रुको। धन्यवाद दोस्तों।